Hey guys, welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो ये प्लेट देख के तो पता चल ही गया होगा कि मैं क्या रेसिपी लेके आई हूँ। जी हाँ, मैं ये यहाँ पे पाव भाजी लेके आई हूँ। तो पाव भाजी खाना किसे नहीं पसंद, सभी को बहुत पसंद होता है पाव भाजी खाना। बहुत अच्छा लगता है पाव भाजी का टेस्ट और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं ज़्यादा बातें किए बिना। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा कि मैंने कैसे बनाई है और यहाँ पे मैंने मसाला पाव का यूज़ किया है। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। अगर मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
यहाँ पे मैंने कुछ वेजिटेबल का यूज़ किया है तो उनको हम धो के अच्छे से और छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। और साथ ही में कुछ मसाले लिए हैं तो चलिए उनको भी देख लेते हैं कि क्या क्या लिया है। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच पाव भाजी मसाला पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, रिफाइंड ऑयल, बटर, एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, एक मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक कटा हुआ, एक शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, अदरक लहसुन कद्दूकस किया हुआ, एक चम्मच नींबू का रस, आठ से दस काजू जिनको हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए इनको फ्राई कर लिया है मैंने। आठ पाव लिए हैं। तो ये देखिए सब्जियों को धो के काट लिया है। यहाँ पे गाजर ली है, गोभी है, आलू है और हरा मटर है। तो सब वेजिटेबल आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो चलिए अब हम आगे की तैयारी शुरू करते हैं और पाव भाजी की भाजी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सारी सब्जियों को मैंने कुकर में डाल दिया है और आधा आधे से एक गिलास पानी डाल दूँगी और इसको हम तीन चार सीटी आने तक हम इसको पका लेंगे। तो ये देखिए सब्जियाँ अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी हैं और अब हम इनको एक मैशर, आलू मैशर की मदद से इसको थोड़ा थोड़ा सा मैश कर देंगे या आप एक चम्मच की मदद से भी कर सकते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने मैश किया हुआ है। तो चलिए अब हम तैयारी आगे की शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस पे एक पैन चढ़ाया हुआ है और गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है। अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच बटर और साथ ही साथ मैं इसमें एक से दो चम्मच इसमें ऑयल भी डालूँगी। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच ऑयल डाल रही हूँ।
तो अब ऑयल और बटर अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें जो ऑनियन चॉप करके रखी हुई थी उसको मिक्स करेंगे और अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको भून लेंगे। तो प्याज का कलर हल्का हल्का सा गुलाबी हो चुका है। तो अब हम इसमें अदरक और लहसुन जो चॉप करके रखे हुए थे उसको ऐड कर देंगे। इसमें आप रेडीमेड अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज कर सकते हैं, बट कद्दूकस करके डालो तो उसका टेस्ट ही अलग आता है। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर से इसको भून लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो ये देखिए अच्छे से ये प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब मैंने इसमें जो काजू फ्राई करके लिए थे उनको डाल दूँगी और मिक्स कर देंगे। नेक्स्ट हमने यहाँ पे जो शिमला मिर्च चॉप करके रखी हुई थी उसको डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। और साथ ही साथ मैं इसमें जो टमाटर चॉप करके रखे थे उनको भी मिक्स कर देंगे और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब मैं इसमें साथ ही साथ मैं नमक भी ऐड कर दूंगी ताकि सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएं। तो नमक डालने के बाद हम, हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम ढककर अच्छे से दो से तीन मिनट तक अच्छे से भाप में हम पका लेंगे। तो दो से तीन मिनट हो चुके हैं, अब हम चेक कर लेंगे। ये देखिए बहुत बढ़िया तरीके सारी चीज़ें पक चुकी हैं। तो अब हमने जो यहाँ पर ड्राई मसाले लिए थे हम उन सभी चीज़ों को ऐड कर देंगे। ये धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है। आप अगर तीखा खाना पसंद करते हैं तो तीखी लाल मिर्च यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे pav bhaji masala भी मिक्स कर दिया है। तो अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको हम ढक के अच्छे से भाप में पका लेंगे। मसाले को भी पकना ज़रूरी है। तो अब हम ढक देते हैं और पका लेते हैं इसको एक से दो मिनट के लिए। तो अब हम मसाला चेक कर लेते हैं कि पका है कि नहीं। तो ये देखिए अच्छे से हो चुका है सारा। तो अब हमने जो यहाँ पे सब्जियाँ बॉईल करके रखी हुई थी उन सारी सब्जियों को हम इसमें ऐड कर देंगे। आप वेजिटेबल अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जो भी आपको यूज़ करना है इसमें। तो अब हम सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और साथ ही साथ मैं इसमें जो नींबू का रस लिया था एक चम्मच उसको भी ऐड करूँगी और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे।
तो सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है और साथ ही साथ मैं इसमें आधा कप पानी यूज़ कर रही हूँ और अच्छे से इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम भाप में पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए फिर से। तो ये देखिए दो से तीन मिनट तक ढक के पकाने के बाद भाजी हमारी अच्छे से पक चुकी है और एकदम बनके तैयार है। तो पाव भाजी की भाजी बनके एकदम तैयार है। तो अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से हम पाव रेडी कर लेते हैं। तो अब पाव रेडी करने के लिए मैंने यहाँ पे गैस पे अगेन एक पैन चढ़ा के रखा है और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखा है। मैं इसमें अब बटर का यूज़ कर रही हूँ। अच्छे से इसमें स्प्रेड कर दूँगी बटर। तो बटर मेल्ट हो जाने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा pav bhaji masala ऐड करूँगी और जो लाल मिर्च है उसको थोड़ा सा हम डालेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब जो पाव रखे थे उनको हम इसमें थोड़ा सा सेक लेंगे। पहले इस मसाले को अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं। तो अब जो हमने पाव लिए थे उन सभी को हम दोनों साइड से अच्छा सा सेक लेंगे। ये मसाला पाव बहुत टेस्टी लगता है पाव भाजी के साथ खाने के लिए। तो इसको हम अच्छे से पूरे में फैला के सेक लेंगे। अच्छे से दोनों साइड से हम सेकेंगे इसको। ये देखिए दोनों साइड से अच्छे से सेक चुका है। साइड साइड से भी आप सेक सकते हैं इसको। तो मसाला पाव एकदम बनके हमारा तैयार है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म हम सर्व करते हैं। तो ये देखिए सारी चीज़ों को मैंने इसमें एक प्लेट में निकाल लिया है। यहाँ पे ये पाव भाजी है, साथ ही साथ मैंने इसमें ऊपर से थोड़ा सा बटर का यूज़ किया है। आप अगर नहीं खाते हैं बटर तो मत डालिए, बट डालने से बहुत टेस्टी लगता है। और साथ में मैंने यहाँ पे नींबू और प्याज भी काट के रखा है और मसाला पाव भी बना के रखा है। आप घर में एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है पाव भाजी। तो आप घर में एक बार ज़रूर ट्राई करें और बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। तो ये रेसिपी आप ज़रूर एक बार ट्राई करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। सो गाइस, पाव भाजी एकदम बनके तैयार है और I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। आप घर में एक बार ज़रूर ट्राई करें और एक भी एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करिएगा ताकि मेरे आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।